है सो फ्रेंट्स निम्राइपल सेवन के स्टेडी करते हैं और सेवान देखे कर रहा है कि-एक सविध तीन बटे चार प्लस दो सविध पांच बटे आठ प्लस तीन बटे बाइप्फ प्लस एक बटे छै का मांद क्या वह गा तो इसका हम लोग हल करते हैं और इसको इसका हल करने से पहले सबसे पहले क्या करते हैं इसको सरा लूप में निख लेते हैं एक साइट तीन में चार को मिले सकते हैं चार एक कम चार चार तिन साथ एव जगा सेवन बाई फोर प्लस इसको ओजगा आरदूना सोर और सोर पाच कितना होगा 21 एव जगा 21 अपान एट पलस इसको लिखेंगे 3 अपान एट पलस एव जगा वण बाई 26 अब देखınız क्या करते हैं इस सब का एल सेम लेते हैं तो चार य आठ आठ और चे का कितना होगा 24 तो देखिए ओड़कळना ओगर और चार चार का तो यहां पर कितना चार और चार एक कम कितना वह जागा ठीक है अब उपर क्या करते हैं और नीचे लिखेंगे 24 24 तैना वोज़ेगा 24 उपर क्या ओज़ेगा तैक चार और नौ चार कितना होता तैरह कितना ओगा 16 16 कितना होगा 19 19 PB 9 हाथ मैं एक और दिखे यहां पी क्या हो ज़ेगा चाहेच 410 एक गारत 119 बर्टीचोंट और फानलीस कोस्टन क्या होगा ऐसा ही आंसर होगा तो इसका सब्सेंपर क्या करते हैं हल करते हैं बहुत निम्रेकल गए और और शर्ष जलंकार है और कैसे करेंगे इसका हल विडियो संख्या हैं, A and B हैं, कारा कि इनका योग कितना है, 20, यहां पर हम लिख सकते हैं कि A plus B equal to कितना है, 20, इसको मानेंगे equation number 1, इनका गुड़न फल, A into B का जो मान है, 40, इसको मानेंगे equation number 2, and last में कारा कि इनके विउतकरम का योग कितना होगा, ठीक है, तो विउतकरम का योग इसलिए लिखेंगे, विउतकरम का योग मतलब, अब A को लिखेंगे, इसका हो जाएगा 1 upon A plus B को लिखेंगे 1 by B, अब इसका योग क्या होगा, ठीक है, इसमें जनरली क्या करते है, इसको और simplify कीजिए, A और B का LCM कितना होगा, A और B का LCM होगा, A, B upon, अब देखें, इसको divide कीजिए, A कट जाएगा, तो यहाँ पर B प्लस A आ गया, तो देखें, A प्लस B या B प्लस A का मान कितना है, 20 है, तो A हो जा पाइगी जिगा, 0, 0, disconnect हो जाएगा, दो दूना चार, तो फाइली आपके पास में जो answer आएगा, यह आएगा, 1 by 2, तो इस question का, फाइली क्या होगा, answer होगा, तो हलो फ्रेंट्स, वेलकम टू आर चैनल, PCA Knowledge, तो फ्रेंट्स, यहाँ पर जो हम लोग चैप्टर स्टड़ी कर रहा है, mathematics का, संख्याओं का सवली करण, यहाँ पर हम लोग निमेरकल नमर 9 और निमेरकल नमर 10 का स्टड़ी करने वाले हैं, तो अचलिए टाइम पेस्ट न माना संख्या ए है, तो क्या कर रहा है कि ऐसे संख्या से गुड़ा करना है, जो क्या करते हैं, पंदरा से गुड़ा कर रहा है, उसमें तो कितना अधिक हो रहा है, एक सो चानवे अधिक हो जाती है, तो माना संख्या ए है, और ए है, और इसमें जब हम पंदरा का गुड़ा कर रहे हैं तो 196 से क्या होती है ए अधीक हो जाती है तो संख्या हमको find करना है तो कैसे हम find करेंगे implies data यहां पर लगाएंगे यहां पर भी implies data लगाते हैं तो आज देखिए हम क्या कर सकते हैं देखिए एक जब 15 हम गुड़ा करेंगे तो कितना होगा यह हो जागा 15A एक सो चानवी प्लस यह होगा आप एक इधर हम बेजेंगे तो यह होज़एगा आपके पास में 15 A-A equal to 190 अत्मा 15 में से जब एक एक घटाएं जब कितना होगा 14a तो implies data यह होज़एगा 14a एकोल टू एक सो चानवी अत्मार्यास हम एकोल टू फाइंड करें एकोल टू कितना होगा एक सो चानवी बटे चोध है और साथ इसको डिवाइड कीजेगा तो फाली जो एंसर आएगा वह आएगा आपके पास 14 ठीक है इसका एंसर हो जागा और चलिए निमेरकल नमर्ट 10 का इस्टेडियम लोग करते हैं इसमें कहा रहा कि यदि एक संख्या जो किसी दूसरी संख्या से 40 से 4 कम है से 5 गुनी बड़ी है तो वह संख्या क्या होगी ठीक है तो इसका सालवस्वान कैसे करेंगे माना माना वह संख्या माना वह संख्या ए है या फिर ऐसे मान सकते हैं और देखे इसमें क्या करा कि यदि एक संख्या जो किसी दूसरी संख्या 40 से 4 कम है तो 40 से 4 कम क्या होगा 36 होगा 36 से 5 गुनी बड़ी है इंटू से 5 गुनी बड़ी है तो संख्या क्या होगी तो क्या करते हैं इसमें हम 5 से multiply करते हैं तो equal to हमको find करना वो संख्या क्या होगी तो यहां से हम applies debt लगाते हैं और 36 में देखिए जब 5 का गुड़ा करेंगे 6 35 को कितना होगा 0 होगा, हाथ में आया 3 और 5 या 15 3 18 तो संख्या क्या होगी 180 होगी, तो बहुत simple सा numerical था और इसका solution हमने find कर लिया फ्रेंट्स वीडियो यहें तक था, वीडियो कैसे लगा like कीजिए अपने दोस्तों, share कीजिए तब तक next वीडियो में आप से मिलते हैं thanks for watching कि प्रेंटalo कि वीडियो में तो सथ दोस्तों कि वीडियो kamu जो सदस्तों ग्रिण आप कि वीडियो